हलो नवस्कार साथियो मैं संदीव वर्मा आपके अपने चैनल ओम प्रोपरटीज पर स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम आपके लिए एक अगरिकल्चर लेंड की प्रोपरटी लेक रहे हैं जो यह जमीन है तहसील फतेवाद डिश्टिक फतेवाद राज्य अरियाने की ज जो आप अपने शग्रिन पर जो जमीन देख पां रहे है जो यह जमीन है च्यारे कड़ के करीबए जमीन है जो जमीन है यह दान की जमीन रहे जो जमीन है ये फतेबाद से लगबग 15 से 17 किलोमेटर के डिस्टाइन्स पे रहेगी, इसार से 45 किलोमेटर के डिस्टाइन्स पे रहेगी, अगरुआ से लगबग 17-18 किलोमेटर के डिस्टाइन्स पे रहेगी, जो जमीन है च्छार करम सोरी तीन करम के रास्ते पर रहेगी खास किला नमबर के जमीन है आप देख सकते हो अभी इसके अंदर जो दान लगाई हूए है पंदरा जीरो नो है साइब जो इसके और राइटी है उसका अपने को ज्यादा इतना ग्यान नहीं है कोण सी है कोण सी इसमें कुछ एरिये में पियार लगाई हुई है जो भी है यह आप देख सकते हो अच्छी है जो निच्छे का वाटर लेवल है यहां का लगबग 15-20 फिट की गराई पियां का वाटर लेवल है जो टीवल मोकी पर चल रहे हैं बड़िया मीठा पानी है अच्छी जमीन है यहां आसपास देख सकते हो डानियां बढ़ी हुई है यह ऐसी जमीन है जिसमें आप रहकर खेती भी कर सकते हो अपना मकान भी यहीं पर बना सकते हो अगर कोई छोटा फार्मर है जिसे कम जमीन की आवशकता है जिनका बजट कम है तो ऐसी जमीन आप खरीद सकते हो जो जमीन इस जमीन की अभी मोके पर पार्टे डिमांड 35 लाख रुपर परेकड के हिसाब से है नेरी पानी की जमीन है नेरिया बिलकुल नजदी की है जमीन जमीन पर पक्का खड़ा लगता है उदर प्लेट लगी हुई है यहां पर पक्का खड़ा है जमीन का यह पकी नाड़ी है इस जमीन में आपको एक मकान बढ़ाव मकान मिल जाएगा तो अच्छी सर्विस की जमीन है यह दिमांड के इसाब से ठीक है 35 लाख रुपर कोई गुंजाई सेदा ओन टेबल डिसाइड हो जाएगा तो दोस्तों ज्यादा जानकारी के लिए आप हमसे मिलकर इस जमीन के रिगार्डिंग बेटकर बात कर शकते हो लगबग एक टुकड़ा इस जमीन का यह है और एक टुकड़ा यह है खपास वाड़ा तो यहां पर यह चारे कड़ जमीन मिल जाएगा आपको यह मकान बन्या हुआ है पस्वों के लिए अलग से बना रख्या है तो आप पने इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ताकि आपको प्रोपर्टी से संबादित जानकारी साथ के साथ मिलती रहे तो दन्यावा साथियों मिलते हैं अच्छे लोकेशन के बैस्ट प्रोपर्टी के साथ सब्सक्राइब करें दो झाचित प्रोपलोग्स